तामिया विकास खंड के अंतरगात आने वाला ग्राम विर्दा गूरी में आजादी के 75 साल के बाद भी हैट पंप नहीं लगा यहां लगबग 40 घर जिसमें 200 लोग निवास करते हैं लेकिन इस गाउ में आज तक पीने के पानी की विवस्ता नहीं हो सकी है यहां लोग नाले जरिया का पानी पीने को मजबूर हैं इधर पीएची के अधिकारी का कहना है कि गाउ में 3 हेट पंप हैं जिसमें 2 हेट पंप का जलस्तर नीचे जा चुका है वही पियाची अधिकारी ने गाउं में भी एक हेट पंप लगाने की बात कही जिससे पीने के पानी की समस्या का निवारन हो सके है पी रहे हैं जी तो यह सो परीवरतन है आपे तो बहुत से कच्छु है मनो इसके आउंगे सवाल नहीं दे सकते हैं लेकिन उस धाने से दूर होंगे तो उनको डेफिनिकली पानी लाने ले जाने में दिक्कत होती होगी और जिरिया का पानी वो ले रहे हैं ऐसा बताया गया है लेकिन पानी के लिए थोड़ा सा कस्ट है तो हैंड़ पंप से और उससे सुद्ध पानी के लिए कुवा से ले सकते हैं वो पानी यहां पर हमारे यहां पर पानी की बहुत मतलब तकलीब जा रहे हैं सर्जी यहां पर मतलब जिरिया वहां पर छना-छना कर लेके जाते हैं ह क्या है एटप उसक पिर्यास नहीं है हमारी वहां पर सदिश Talking 지elai are students यह प्रहुटता कर दे उ सुक tremendous आर्ष नहीं सी क्या दिक्ता है और चाहराी अवक्पानि की समस्या सरष अबी कहां का प्वानी फिर जीरा का पीते हैं सर बुदी को खोद के और क्या करें तो इसलिए बारी बारी से भरना पड़ता है एक बार एक माकान वार ले जा लेते हैं एक बार एक माकान वार ले जा लेते हैं एक बार एक माकान वार ले जा लेते हैं इसलिए इसी की समझ्या है पानी वाले गाउं चिंदिक से करीब 20 किलोमेटर दूर बितरी गुडी में मौजूद हैं जहां पिछ देख सकते हैं कि यहां के गाउवालों को इस भीसल घर्मी में पीने के पानी की विक्राल समस्या बन गई है जबकि इस गाउं में तीन हैंड़ पंप मौजूद हैं इस भीसल गर्मी की वज़े से हैंड़ पंपों का जलिस्तर नीचे जा चुका है बिद्री गुडी ढाने में एक भी हैंड़ पंप नहीं होने की वज़े से यहां के लोग घेत के पीच में गट्टा बना कर पानी च्छान गत्मेने को अगर्णा है इसी मामले में पीची विवाग का कहना है कि हमने तद्काल वहां पे वरकर पहुचा करा और वहां जलते जल्द एक हैंड़ पम लगा दिया जाएगा आदना नीचे में पीची जिसे श्वेब सित्य की कैमरा में लचमन के साथ